हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Commerce Spotlight पे, जहां पे आपको हर एक अपडेट जो है वो बिल्कुल सही तरीके से आप तक पहुंचाई जाती है। और आज भी मैं आपके लिए एक अपडेट ही लेके आई हूँ। आप सभी को दिवाली तोहफा जो है वो देखने को मिला होगा कि हमारे जो UGC NET JRF हैं, क्या उनके ATTEMPTS LIMITED हो जाएंगे। ये सवाल ने आपकी दिवाली को थोड़ा सा जो है हार्म भी किया हो सकता है, क्योंकि दिवाली टाइम पे ये न्यूज़ आती है, अखबार में छपती है ये खबर, और तभी से ही बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स पे आपको ये वीडियो देखने को मिल रही है कि क्या अब UGC NET JRF के लिए ATTEMPT LIMITED होने वाले हैं। तो मैं भी आपके लिए एक वीडियो लेके आ चुकी हूँ जिसमें हर चीज़ को अच्छे से समझेंगे, एनालाइज करेंगे और क्या ये चीज़ सच में होने वाली है इस पे भी हम बात करते हुए चलेंगे। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक और चीज़ बता दूं कि जो मीटिंग्स होती हैं उनका आउटपुट एकदम से नहीं आता, एक साल, दो साल, तीन साल भी लग जाते हैं। और अगर आपको याद हो, सिलेबस को चेंज करने को लेके पिछले साल भी एक कमेटी बैठी थी, है ना, और उसका भी अभी तक जो है कुछ निष्कर्ष नहीं निकला है कि हमारे को चेंज हमें देखने को मिला है। तो ये भी ऐसा नहीं होने वाला कि अभी के अभी जो है ये चेंजेस अप्लाई हो जाएंगे। और ये मीटिंग किस रिस्पेक्ट में थी, किस संदर्भ में थी, वो भी आपको मैं बताऊंगी, और उससे ये चीज़ कैसे निकल के आई उसको भी समझते हुए चलेंगे। बट पाँच से सात मिनट का समय जो है आप मुझे दे दो तो आप खुद ब खुद चीज़ों को समझ जाओगे। और अगर आप मुझे for the very first time देख रहे हैं तो मेरा नाम आयुषी है, आपके लिए paper one and paper two commerce की क्लासेस लेके आती हूँ। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं एंड बिल्कुल paper one, paper two commerce and management की तैयारी कर सकते हैं। सारी यूट्यूब क्लासेस की पीडीएफ आपको एप्लीकेशन पे मिल जाती है, वेबसाइट के माध्यम से आप एक्सेस कर सकते हो क्लासेस को। एंड लाइव टेस्ट आपके लिए चल रहे हैं, मॉक टेस्ट लाइव हो चुके हैं। मॉक टेस्ट दो अभी जो है दो महीने में आपका पेपर होने वाला है, दिसंबर 2024 वाला, तो ज़्यादा समय हमारे पास है नहीं, पचास से साठ दिन ही है। काउंसलिंग सेशन, क्विजेज, ये सारी चीज़ें रहती हैं। टेलीग्राम चैनल है, लोग ज्वाइन कर सकते हो। कंप्लीट ऑनलाइन टेस्ट सीरीज आपकी पेपर वन प्लस पेपर टू की भी है, ओनली पेपर वन की भी है और ओनली पेपर टू के लिए भी है, तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। साथ ही साथ पूरा कोर्स है, अगर आप कोर्स बाय करना चाहते हो, आपको लगता है कि हाँ मैंने तैयारी अच्छे से की हुई थी, बस थोड़ा सा क्विक रिवीजन लेना है, बहुत सारे टॉपिक्स होते हैं उनको एक तरीके से पढ़ना है एक बार अच्छे से, फिर मॉक टेस्ट लगाने हैं, हैंडबुक्स आपके पास होंगी तो नोट्स नहीं बनाने पड़ेंगे, तो कंप्लीट फुल फ्लेज पैकेज आपको पीवाईक्यूज के साथ, स्टडी प्लानर के साथ मिल जाता है, तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। और अब आ जाते हैं हमारी वीडियो पे कि क्या ये खबर है। देखो, सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ, जैसे यूट्यूब क्लास का थंबनेल होता है ना, जिससे आपको लगता है कि हाँ ये वीडियो मुझे देखनी चाहिए, वैसे ही न्यूज़पेपर में जब कोई न्यूज़ आती है तो उसके लिए हेडिंग का काम होता है। अब यहाँ पे ये जो है हेडिंग में क्या बात की गई कि ऑनलाइन कराने पर फोकस है नीट और नेट एग्जामिनेशन को, एंड अटेम्प्ट भी सीमित करेंगे।
ये बात इन्होंने उठाई। अब पूरी अगर आप न्यूज़ पढ़ोगे ना तो आपको ये पता लगेगा कि जिस तरीके से 2024 में चीज़ें गलत हुई, आपका पेपर हुआ 18 जून को, वो लीक हो गया। उससे पहले नीट का पेपर हुआ था, वो लीक हुआ था। तो बहुत बड़े लेवल पे जो है गड़बड़ हुई थी एनटीए की तरफ से, जिससे के तहत जो है कार्यवाही भी हुई, है ना, सीबीआई ने भी जांच की, हाथों हाथ जो है मतलब बहुत जल्दी जल्दी डिसीजन लिए गए, एनटीए के जो ऑफिशियल्स हैं उनको हटाया भी गया, तो बहुत सारी चीज़ें चली थी। एंड फिर उसके बाद जो है कि जब पेपर लीक हो रहा था तो एक बात आई थी कि जो पेपर है ना उसको डिजिटल मोड में जो है सेंटर तक पहुंचाया जाएगा, सो that जो बीच में लोग पेपर लेके जाते हैं एक जगह से दूसरी जगह वो लीक ना कर सके या कुछ गड़बड़ ना हो सके। और उसी के रिस्पेक्ट में ये जो है हमारी मीटिंग हुई और यहाँ पे जो है हाइब्रिड मोड का विकल्प दिया जाए, इसके बारे में सजेशंस आए। हाँ, यहाँ पे मेन चीज क्या है कि हमारा जो पेपर है वो अच्छे से हो सके, उसके बारे में ये मीटिंग थी। एंड ये भी बताया गया है कि कमेटी जो है ना उन्होंने 22 बार मीटिंग की है और 22 बार मीटिंग करके सैंतीस हजार उनको जो है सुझाव मिले हैं, एडवाइस दी गई है और उन्होंने आपस में ब्रेनस्टॉर्मिंग करके सैंतीस हजार सुझाव निकाले हैं। अब उन पे जो है वो काम किया जाएगा। तो यहाँ पे उन सैंतीस हजार जो सुझाव हैं उनमें से एक सुझाव ये रखा गया कि जो ugc net examination है ना इसके भी ATTEMPTS LIMITED हो जाएं, जो नीट है इसके ATTEMPT LIMITED हो जाएं, एंड जो ugc NET examination अगर हम ऑनलाइन कंडक्ट करवाते हैं तो एग्जामिनेशन सेंटर्स की अवेलेबिलिटी नहीं रहती, तो हाइब्रिड का ऑप्शन दिया जाए, है ना। ऑफलाइन में दिक्कत होती है तो ऑनलाइन करवाया जाए। ये बहुत सारी चीजें जो हैं उनका एक निष्कर्ष एक छोटी सी रिपोर्ट में यहाँ पे दिया गया है। एक्चुअल सारी चीजें यहाँ पे भी नहीं है, बट हमें क्या लगता है कि ऑब्वियसली हर न्यूज़पेपर वाला यही चाहेगा कि उसका न्यूज़पेपर सभी पढ़े, जैसे यूट्यूब वाले चाहते हैं उनकी वीडियो सभी देखें, तो ऐसे ही अट्रैक्टिव थंबनेल्स लगाए जाते हैं सो that आप उसको क्लिक करो। एंड ऐसे ही यहाँ पे न्यूज़पेपर में भी है, है तो ये भी एक मीडिया ही ना, जरिया ही आप तक खबर पहुंचाने का, तो खबर तो आपके पास पहुंच जाएगी, पर ये क्यों लगाया गया कि आपको ये ऐसा लगे कि ये तो अभी पढ़नी चाहिए खबर। तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि ये डिसीजन ले लिया गया है या ये डिसीजन आपका इम्प्लीमेंट होने वाला है अब दिसंबर में, या फिर अगर हमने अभी तक पाँच से छः अटेम्प्ट दे दिए तो हमें मौका नहीं मिलेगा। जब ऐसा अगर होता भी है कि आपके ATTEMPTS LIMITED कर दिए जाएंगे तो वो एक लिमिटेड करने की एक डेट होगी, कि इस तारीख से, इस महीने से या इस साल से हम ugc net के ATTEMPTS को लिमिट कर रहे हैं एंड इतने ATTEMPTS एक पर्सन दे पाएगा। तो जो बच्चा, जो एस्पिरेंट उस डेट के बाद पहली बार अटेम्प्ट देगा या उस डेट पे पहली बार अटेम्प्ट देगा, वहां से उसका फर्स्ट अटेम्प्ट काउंट होगा और उसके बाद तक पाँच, छः, सात, दस जितने भी अटेम्प्ट देंगे उतने आप अटेम्प्ट दे पाओगे। तो अभी जो है अपना टाइम इस चीज़ में वेस्ट मत करो। पेपर में दो महीने हैं, मान के चलो, इससे ज़्यादा समय बिल्कुल नहीं है। मैं तो बोलूँगी पचास दिन मान के चलो, क्योंकि हमें जो है दिसंबर में लास्ट मंथ, जो लास्ट मंथ है उसका लास्ट वीक हमारा, उसमें हमारे एग्जामिनेशन होने के चांसेस हैं, ये मान के चलना है। और आपको नहीं पता कि अभी जो है फॉर्म्स आउट हो जाएं और आपका पेपर कंडक्ट हो जाए। तो ये सारी चीज़ों में मत पड़ो। हाँ, न्यूज़ होती है, उसको पढ़ना चाहिए, बट पैनिक होने की कोई ज़रूरत यहाँ पे नहीं है। अगर ATTEMPT LIMITED होंगे भी तो जिस डेट पे होंगे उस डेट के बाद वाले बच्चों को उतने अटेम्प्ट मिलेंगे। अभी आपके पास कोई लिमिट नहीं है, बिंदास अटेम्प्ट दो। मैम मेरी तैयारी नहीं है, अगर ATTEMPT LIMITED हो गए तो मेरे को नहीं देना चाहिए, नहीं, आप दो, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। अभी तक पिछले साल जो कमेटी बैठी थी उसका ही कुछ रिजल्ट नहीं आया, तो इसका रिजल्ट आप सोच रहे हो कि सैंतीस हजार सुझाव में से ये बहुत जल्दी निष्कर्ष पे आ जाएंगे, नहीं, ऐसा नहीं होता है ना। हम तो कॉमर्स में, मैं कमेटीज पढ़ाती हूँ, पढ़ती हूँ, तो बहुत ज़्यादा समय लगता है, बहुत ज़्यादा समय लगता है एक चीज़ पे काम करके उसको इम्प्लीमेंट करने पे। एनईपी ट्वेंटी ट्वेंटी हम पढ़ते हैं, वो एनईपी ट्वेंटी ट्वेंटी आज दो हज़ार चौबीस के लास्ट मंथ में, सेकेंड लास्ट मंथ में है हम, अभी भी जो है वो पूरे तरीके से इम्प्लीमेंट नहीं हुई है। तो इट टेक्स टाइम, एक दो साल तीन साल लाजमी है। तो अभी चीज़ों पे टेंशन मत लो। हाँ, ये कमेटी इसलिए बनाई जा रही है कि जो चीटिंग हो रही थी वो ना हो, है ना, पेपर लीक है वो ना हो, हर चीज़ अच्छे से की जाए, आपका जो पेपर है वो ऑनलाइन मोड के थ्रू ही आपके सेंटर्स में पहुंचाया जाए जिससे लीकेज ना हो, एंड चीज़ों को आउटसोर्स ना किया जाए कि हम थर्ड पार्टी को काम करने को दे रहे हैं जिसकी वजह से ये चीज़ें होती हैं गड़बड़, वो चीज़ें ना हो, उस पर बात जो है वो की गई है। एंड यस, यहाँ पे जो हमारी कमेटी थी, ठीक है, तो उसमें जो है रणदीप गुलेरिया वो भी थे, फिर उसके बाद जो है कुलदीप विजय राव, और यहाँ से आईआईटी मद्रास से भी जुड़े थे लोग, पंकज बंसल, आईआईटी दिल्ली से आदित्य मित्तल और शिक्षा मंत्रालय के संयुक्त सचिव गोविंद जायसवाल, ये सभी लोग भी थे जो इस कमेटी में अपना योगदान देके कुछ बेहतर डिसीजन ले और अल्टीमेटली जो हमारा ugc NET examination है, जो हमारा नीट एग्जामिनेशन है, वो अच्छे से कंडक्ट हो। इन दोनों का ही नाम क्यों लिया जा रहा है? क्योंकि दोनों एग्जामिनेशन एनटीए ने कंडक्ट करवाए थे और दोनों में बहुत बड़े लेवल का जो है झोल हुआ था। तो ये चीज़ें अभी हमारे पास हैं, अभी आपको कुछ भी सोचने की ज़रूरत नहीं है। ये इतनी बड़ी न्यूज़ नहीं है कि आप अपना सारा फोकस इस पे डाल दो।
मेक श्योर कि आप अच्छे से पढ़ना स्टार्ट कर दो, वो मैं आपको डे वन से बोल रही हूँ। और ये इसलिए नहीं कि अगर हमारे पास अनलिमिटेड अटेम्प्ट है तो हम जीवन भर देते रहेंगे, नहीं। पेपर करो, निकालो, जल्दी से जल्दी निकालो, उसके लिए अच्छे से पढ़ो, ठीक है। अगर आपके लिमिटेड ATTEMPTS भी हो जाते हैं तो क्या, तो मतलब दस है तो दसवें बार में निकालना है, नहीं। ये एक ऐसा एग्जामिनेशन नहीं है यूपीएससी की तरह कि आपको डायरेक्ट जॉब मिल जाएगी, है ना। जॉब नहीं मिलती, एंट्रेंस एग्जामिनेशन है और आपका क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन है, नेट नीट एंट्रेंस है, तो आपको इनके लिए अच्छे से पढ़ना है। आपके पास इतना समय ही नहीं होता कि आप जो है यहाँ पे इस पे बैठे रहो। आपको एक साल, दो साल, तीन साल यही मिलते हैं आफ्टर पोस्ट ग्रेजुएशन। जो लोग पाँच पाँच छः छः सात सात अटेम्प्ट देते हैं वो अपने पोस्ट ग्रेजुएशन के दौरान शुरू कर देते हैं पेपर देना, जिसके लिए, जिसके वजह से उनके पास जो है चार अटेम्प्ट होते हैं अपने पोस्ट ग्रेजुएशन में ही, फिर उसके बाद ये चीज़ें चलती हैं। मैं ये नहीं बोल रही कि आपका फर्स्ट अटेम्प्ट में ही हो जाएगा, शायद आपको दो तीन चार पाँच अटेम्प्ट लगे, पर अभी फोकस तो यही रखना है ना कि हाँ मैं पहले दूसरे अटेम्प्ट में निकाल लूँ, जल्दी से जल्दी क्लियर कर लूँ। उसके लिए बहुत अच्छे से पढ़ना है और बहुत अच्छे से अपनी परफॉर्मेंस को एनालाइज करना है और साथ ही साथ सिलेबस कवर करके नोट्स बना के अपने मॉक टेस्ट दो। इन चीज़ों पे फोकस करो कि कैसे दो महीने में अपनी चीज़ों को मैक्सिमाइज कर सकता हूँ। और इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए आपके लिए रेगुलर क्लासेस हैं जो चल रही हैं। मैंने पूरा कंप्लीट शिफ्ट वन जो है वो आपको करवा दिया है, ठीक है। शिफ्ट वन की क्लासेस आप कर सकते हो जो सितंबर तीन को पेपर हुआ था, और बहुत जल्द जो है आपके लिए शिफ्ट टू भी जो है वो मैं स्टार्ट कर रही हूँ। तो पूरा कॉमर्स का पेपर जो है वो आपके लिए डिकोड कर दिया है। और टॉप हंड्रेड टॉपिक्स की वीडियो बनाई थी कुछ दिन पहले ही, दो दिन पहले ही, उसको देखो अच्छे से एंड अपने वो टॉप हंड्रेड टॉपिक्स कवर कर लो। प्रयास बैच आपके लिए है, इसी यूट्यूब चैनल पे है, जिसमें कॉमर्स के टॉप हंड्रेड टॉपिक्स बिल्कुल आपके कवर हो जाएंगे, उनको करो। और बहुत एडवांस टॉपिक जो आ रहे हैं उनको भी धीरे धीरे मैं कवर करवा रही हूँ। थ्योरी प्लस क्वेश्चन सब चीज़ें आपके लिए चल रही हैं। पढ़ाई पे फोकस करो। ये बैच से पांच बच्चों ने जेआरएफ निकाल लिया है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बैच है, ठीक है। और अगर आपको लगता है कि नहीं मेरे को बिल्कुल डिटेल में पढ़ना है, बिल्कुल बेसिक्स टू एडवांस पढ़ना है, तो आपके लिए पेड बैचेस हैं, उसमें आप ज्वाइन कर सकते हो। एंड अभी फिलहाल जो है टेस्ट सीरीज पे फोकस करो। जितना ज़्यादा टेस्ट सीरीज पे फोकस होगा उतना सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा होंगे, क्योंकि यहाँ से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो फोकस ऑन मॉक टेस्ट सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़रूरी है, ठीक है। तो आज का सेशन इतना ही रखते हैं। I hope आपको क्लैरिटी मिल गई होगी। थोड़ा सा जो है चीज़ों को समझने की कोशिश करो, अपने आप को इतना इंडिपेंड इतना डिपेंडेंट मत बनाओ किसी पे कि कोई कुछ भी बोल रहा है और आप उससे अफेक्ट हो रहे हो। तो थोड़ा सा दिमाग लगाओ, है ना, और थोड़ा अच्छी जगह, प्रोडक्टिव जगह अपना दिमाग लगाओ जहाँ पे आपको पढ़ाया जा रहा है, रेगुलर क्लासेस आपकी ली जा रही हैं, वहाँ नहीं कि जहाँ पे आपको सिर्फ ये इस चीज़ों के बारे में सिर्फ नोटिफिकेशन के बारे में शेयर किया जाता है। नोटिफिकेशन तो आपको मिल जाती है, कंटेंट मिलना बहुत ज़रूरी है, गाइडेंस मिलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और जो मैं बहुत खुशी से और बहुत प्राउडली बोल सकती हूँ, ये चैनल पे आपके लिए commerce paper one, paper two, management और कॉमर्स की बहुत अल्टीमेट अच्छे से गाइडेंस है जो मिल रही है और मिलती रहेगी, ठीक है। Thank you so much, bye bye. Video अच्छी लगती है तो लाइक एंड शेयर करिएगा एंड सभी के साथ जो है।
शेयर करके चैनल को एक्सपेंड करो, अपनी फैमिली बढ़ेगी और अच्छे से पढ़ेंगे, नए बच्चे जुड़ेंगे तो वो भी कुछ अच्छा सीख पाएंगे एंड हम भी अच्छे से जो है ग्रो करके अपना एक ऐसा डिस्कोर्स बना पाएंगे जहाँ पे हम बहुत अच्छे से पढ़ रहे हैं, सीख रहे हैं कुछ नया। मैं आपको कुछ सिखा रही हूँ, आपसे कुछ सीख रही हूँ और इसी तरीके से ग्रोथ करते हुए हम चल रहे हैं। Thank you so much, bye bye.